जय हिंद साथियों। साथियों, आज हम लेकर हाजिर हैं पीजी एडमिशन के बारे में। पीजी एडमिशन 2021 और 23 सेशन का हम आज लेकर हाजिर हैं। आखिर कैसे कर सकते हैं? अगर आप 2020 में या 2021 में आप पास आउट हैं ग्रेजुएशन, तो आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं पीजी के लिए? आप जैसा कि जानते हैं, मगध यूनिवर्सिटी में पीजी एडमिशन के लिए डेट को 15 तारीख तक इंक्रीज कर दिया है। 15 जून तक आप भर सकते हैं। तो चलिए हम इस एडमिशन, ऑनलाइन एडमिशन प्रोसेस को हम बताते हैं कि कैसे कैसे आप फॉर्म भर पाएंगे। सबसे पहले सबसे पहले आपको जाना होगा गूगल क्रोम ब्राउज़र में। इसमें मगध यूनिवर्सिटी टाइप करना होगा, जैसा कि मेरा यहाँ टाइप है। इसको आप सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद कुछ इस तरीके से खुलेगा पेज। उसके नीचे जाएंगे तो लिखा हुआ है Magadh university dot A C dot in पे, इस पर क्लिक करेंगे। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके से पेज ओपन होगा, आप देख पा रहे होंगे। इसको ऊपर की ओर स्क्रॉल डाउन करेंगे, फिर सबसे नीचे जाएंगे, यहाँ एडमिशन लिखा हुआ है। एडमिशन के नीचे ही लिखा है पीजी एप्लीकेशन फॉर्म, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे अपना पूरा डिटेल्स देंगे, नेशनलिटी इंडियन, कौन से राज्य से हैं, अपना स्टेट चुन लीजिए, यहाँ के मेरा बिहार है। फिर यहाँ है कि उस यूनिवर्सिटी का नाम जहाँ से आपने ग्रेजुएशन किया है। बहुत सारी यूनिवर्सिटी हैं, आप अपने हिसाब से चयन कर लीजिए। ग्रेजुएशन आप आपने कब पास आउट किया है, 2020, 2019, 2021। रोल नंबर जो फाइनल होता है वह रोल नंबर भरना है जो आप लोगों ने फाइनल थर्ड ईयर में, फाइनली जो थर्ड ईयर में आप लोग आप लोगों ने जो भी रोल नंबर यहाँ सेलेक्ट करेंगे तो ये रोल नंबर वही होगा जो आ, ये वही रोल नंबर है जो आप लोगों का last year, graduation last year में जो रोल नंबर होगा वही रोल नंबर यहाँ फिलअप करेंगे। तो हम यहाँ पे फिल कर दे रहे हैं कुछ इस तरीके से। ये सही नहीं है लेकिन फिर भी हम इसको डाल दे रहे हैं P zero zero four one eight two one. ये हो गया। डिक्लेरेशन कर देना है, यस, कैप्चा डाल देना है, capital A capital J capital U capital A और प्रोसेस टू फॉर्म पे क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ कुछ इस तरीके से आएगा कि आपका पासिंग ईयर यही है, रोल नंबर यही है कि नहीं है। तो यस, प्रोसेस टू फॉर्म पे क्लिक करेंगे। उसके बाद फर्स्ट नेम लास्ट नेम यहाँ पे कुछ भरते चले जाएंगे।
फिर फादर नेम जो भी कुछ होगा, फिर मदर नेम, फिर डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे, जैसे हम लोगों ने यहाँ सेलेक्ट कर लिया है। फिर जेंडर भर लेंगे, क्या है, रिलीजन भर देंगे, हिंदू हैं, मुस्लिम हैं, जो भी हैं अपना। बी सी वन में आते हैं या किसमें आते हैं, दिव्यांग हैं तो दिव्यांग हैं या नहीं हैं, तो यहाँ पे अब सेलेक्ट करना होगा कि अगर आप विजुअली हैंडीकैप्ड हैं तो उस पर क्लिक करिए। अगर आप सुनने में दिक्कत है तो वहाँ नोट अप्लीकेंट नोट, इसमें कोई नहीं। अगर आरक्षण कोटा के अंदर आते हैं जैसे N C C, N S S या टीचर वार्ड या नॉन टीचिंग वार्ड, इसमें इसमें कुछ नहीं है तो आप नोट अप्लीकेबल कर दीजिए। बोल रहे हैं कि क्या आप अल्पसंख्यक में आते हैं, आ, तो इसमें आप अगर यस और नो करना चाहते हैं तो नो भर दीजिए, वो ऑटोमेटिक नहीं लेगा। किस डोमिसाइल कहाँ का है उस स्टेट का नाम। फिर आ, मूल निवास प्रमाण पत्र, ये कोई इशू नहीं है क्योंकि स्टार नहीं लगाया है। आपके पास आधार कार्ड है तो यस डालिएगा, नहीं है तो नो डालिएगा, इसमें कोई इशू नहीं है। फिर आगे बढ़ेंगे तो फिर से परमानेंट एड्रेस बोल रहे हैं कि क्या सेम वही है परमानेंट एड्रेस, तो इसमें परमानेंट एड्रेस में पहले एड्रेस डाल दीजिए, डिस्ट्रिक्ट डाल दीजिए कि कौन सा डिस्ट्रिक्ट है। उसके बाद यहाँ पे भर दीजिए पूरा एड्रेस, और सेम रहेगा तो कॉपी इज सेम, कॉपी पे क्लिक कर दीजिएगा तो पूरा हो जाएगा। फिर मोबाइल नंबर डाल दीजिए, कुछ इस तरीके से मोबाइल नंबर हो गया। फिर से मोबाइल नंबर भरना है, फिर ईमेल आईडी, ईमेल आईडी है तो यहाँ ईमेल आईडी भर दिए। फिर से यहाँ दोबारा से जीमेल आईडी मांग रहा है, at the rate Gmail dot com, ये हो गया। फिर एजुकेशन डिटेल्स मांग रहा है, कब आपने पास किया, टेंथ, पहले टेंथ का मांग रहा है, टेंथ आपने कब पास किया, तो आप भरते चले जाइए सभी डिटेल्स। फिर हाई स्कूल बोर्ड आप किसने किससे किए, रोल नंबर क्या था उस टाइम, उस टाइम का रोल नंबर डाल दीजिए। उसके बाद मैक्सिमम मार्क्स कितना का था, आपने कितना मा आपने कितना लाया। फिर ट्वेल्थ का भी वैसे ही डिटेल्स भरना है, आपने कब पास किया, और इंटरमीडिएट बोर्ड किस किसका था, मतलब किससे किए हैं, उसका रोल नंबर कितना था, ये भरना है।
फिर मैक्सिमम मार्क्स उसका कितना था, उसमें आपको कितना ला, लाए हैं आप, वो भरना है। और फिर ये ग्रेजुएशन का यहाँ भरना है कि क्वालिफाइंग डिग्री, तो बीए थे कि बीएससी थे, तो अगर आप बीए हैं तो बीए डालिएगा, बीएससी हैं तो बीएससी डालिएगा। और बीएससी किससे हैं, अगर जिस ऑनर्स से हैं तो उस ऑनर्स को डालिएगा। कुछ देर से लोडिंग लेगा, यानी कि आपने बीएससी मैथ से किया तो सारा चलेगा। अब इसमें ऑनर्स सब्जेक्ट क्या था, तो मैथमेटिक्स था। और सब सब्सिडरी में क्या क्या था, तो फिजिक्स था और केमिस्ट्री था, तो हम इसको डाल दिए हैं फिजिक्स केमिस्ट्री। और रजिस्ट्रेशन नंबर कितना था वो अपना डाल दीजिए, रजिस्ट्रेशन नंबर, पंजीयन कितना था, तो कुछ इस तरीके से हम लोग डाल दिए हैं। टोटल मार्क्स ग्रेजुएशन में कितना था और आपने कितना लाया, तो टोटल मार्क्स कितने का होता है, तो टोटल्स होता है आई होप पंद्रह सौ रुपये, पंद्रह सौ का। और उसमें लाए हैं कितना, जितना भी लाए हैं आप। फिर आप याद रखिएगा कि इसमें इमेज डालना है और इमेज जो है क्या होना चाहिए, ट्वेंटी के बी से कम होना चाहिए। आप यहाँ देख पा रहे होंगे ये ट्वेंटी के बी लिखा है, ट्वेंटी के बी से कम होना चाहिए। फिर सिग्नेचर, यहाँ देख लीजिए सिग्नेचर लिखा है, सिग्नेचर भी ट्वेंटी के बी से कम होना चाहिए। ये सब अपलोड कर देना है। कंप्लीट रजिस्ट्रेशन, इसके बाद क्या करना है, यहाँ पे यस कर देना है। उसके बाद आपका डिटेल्स यहाँ पे हो जाएगा सबमिट। तो अगर आप रजिस्ट्रेशन कर लेंगे उसके बाद यहाँ पे आपका अप्लाई हो जाएगा और फिर जब मेरिट बनेगी तो आपको यहाँ पे आ जाएगा। तो दोस्त यहाँ पे हम एक तरह से आपको ये फिलिंग करने का एक प्रोसेस बता रहे थे। यहाँ पे जो भी डाटा हम लिए हैं वो यहाँ पे डाटा लिया हुआ गलत है, रोल नंबर या फिर जहाँ से हैं एड्रेस। तो इस तरीके से हम आपको एक समझाने के लिए एक हाइपोथेटिकल यहाँ पे डाटा लिया गया है आपको समझाने के लिए, ताकि आप यहाँ पे आप चीज़ों को अच्छे से आ, सोच समझ के यहाँ पे भरना है। और भरने के बाद फॉर्म फिलअप हो जाएगा। तो यहाँ सेव रजिस्ट्रेशन दिख रहा है ना, यहाँ यहाँ पे पंजीकृत हो जाएगा आपका फॉर्म। यहाँ कैप्चा डालिएगा, जो भी कैप्चा दिखेगा यहाँ यस कर दीजिएगा और आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। तो साथियों आई होप कि आप इसे अच्छे से समझे होंगे। इसी तरीके से वीडियो आपको हमेशा इस चैनल पर मिलते रहेंगे, इसलिए इसे इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दें। Thank you साथियों।